हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे advance engineering mathematics ten edition exercise 2.1, जिसमें हम जनरल सॉल्यूशन और linear equation constant coefficient. अब ये हमारे पास इसमें ये हमारे पास दो फार्मूले होते हैं, b minus four A C is greater than or equal to zero. अगर हम क्वेश्चन में देखेंगे यहाँ पे अगर वैल्यू ज़ीरो के इक्वल हुई या ज़ीरो से ग्रेटर हुई तो हम ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। अगर ये दूसरा फार्मूला है b minus four A C is less than zero, अगर यहाँ पे वैल्यू लेस देन ज़ीरो से छोटी हुई तो हम ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। तो ये हम क्वेश्चन के लास्ट में देख लेंगे ये फार्मूला कैसे यूज़ होता है। तो चलिए ये क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हम y की जगह y डबल बार की जगह हम सिंपल m स्क्वायर ले लेंगे, फोर एम स्क्वायर माइनस हम इस y को एलिमिनेट कर देंगे, twenty five is equal to zero. अब यहाँ पे आ जाएगा m square, four m square is equal to, ये इस साइड चला जाएगा तो, तो प्लस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, m square is equal to twenty five over four. अब यहाँ पे हम अंडर रूट लेंगे ये स्क्वायर कैंसिल करने के लिए, तो यहाँ पे अंडर रूट आ जाएगा, तो यहाँ पे आएगा m is equal to plus minus five by two. तो अब यहाँ पे हम ये देखें ये ग्रेटर था तो यहाँ पे हम ये फार्मूला लगाएंगे, ग्रेटर इक्वल था, सॉरी इक्वल था ज़ीरो के, तो ये फार्मूला लगेगा ई की power day lambda x C one plus E की power lambda x C two. अब हम एक बार प्लस की वाली वैल्यू डालेंगे, एक एक बार माइनस वाली, ई की power five by two C one plus E की पावर एक बार माइनस वाली minus five by two C two. तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। यहाँ पे हम y, यहाँ पे भी हम y डबल बार को m square plus thirty six y is equal to zero. अब m square is equal to ये इस साइड चला जाएगा माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे ये हम y एलिमिनेट कर देंगे, तो यहाँ पे हम अंडर रूट लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा y इज इक्वल टू, जब हम इस पे अंडर रूट लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस माइनस सिक्स आयोटा, क्योंकि इसके साथ माइनस था, हम अंडर रूट में जब माइनस वाली टर्म होती है साथ आयोटा आ जाती है। तो यहाँ पे भी देखें ये इक्वल था जीरो के, तो यहाँ पे भी यही फार्मूला लगेगा, e की power lambda x C one plus E की power lambda x C two. अब यहाँ पे हम एक बार प्लस वाली वैल्यू एक बार माइनस वाली वैल्यू डालेंगे, सॉरी ये भी कैंसिल हो चुका था, तो यहाँ पे आ जाएगा e की पावर सिक्स iota c one plus e की power minus six iota c two. अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन हमने पहले ही सॉल्व करके रखा हुआ है। यहाँ पे भी एम की जगह हमने वाई स्क्वायर एम वाई की बार डबल बार की जगह हमने एम स्क्वायर लिया है plus four point five is equal to zero. अब यहाँ पे ये देखें अंडर रूट ले लिया है तो ये भी इसके साथ भी इसका जब अंडर रूट लिया है तो two point one plus minus आ गया है। यहाँ पे भी यही फार्मूला लगेगा क्योंकि ये ज़ीरो के इक्वल है। ये तमाम क्वेश्चन इसी तरह सॉल्व होंगे। आप बाकी जो क्वेश्चन रह गए हैं तो वो आप खुद सॉल्व करने की कोशिश करना। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन हुआ तो कमेंट्स में मुझसे आप पूछ सकते हैं। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.